नमस्कार दोस्तों, एजुकेशन पॉइंट चैनल पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Deepak Sheoran. आज हम STORM, लाइटनिंग, THUNDER इनके बारे में पढ़ेंगे कि किस तरह से STORM आता है और किस तरह से हमारे आसमान में बिजली चमकती है और किस तरह से एक गर्जन होती है। और इनके बारे में पढ़ने के बाद आज हम साइक्लोन और THUNDERSTORM के बारे में पढ़ेंगे। STORM किसे कहते हैं? जब आपने देखा होगा कि जब बहुत तेज़ हवा चलती है तो उसके साथ साथ कई बार बारिश भी आती है। जब तेज़ हवा चलने के साथ साथ जो बारिश आती है उसे ही हम STORM कहते हैं, मीन्स तूफान कहते हैं। ये किस तरह से बनता है? जब भी हमारे एटमॉस्फेयर के अंदर कुछ डिस्टर्बेंस क्रिएट होती है, मीन्स जब हमारे एटमॉस्फेयर के अंदर कहीं पर टेम्परेचर ज़्यादा हो जाए और वहाँ पर वाटर वेपर हो, तो उस दौरान क्या होगा कि जो टेम्परेचर ज़्यादा होने की वजह से हमें क्या होगा, वहाँ पर प्रेशर कम होगा और प्रेशर कम होने की वजह से वहाँ पर बहुत तेज़ हवाएं चलेंगी। और जब वहाँ पर वाटर वेपर्स भी होंगे तो उनकी वजह से क्या वहाँ पर बारिश भी हो सकती है। जब इस तरह की कंडीशन हो जाए तो फिर वहाँ पर हमें STORM देखने को मिलते हैं। क्या देखने को मिलते हैं? उस दौरान हमें STORM देखने को मिलते हैं। STORM means a period of violent weather with strong winds and usually rains is called a storm. Means जब बहुत तेज हवा के साथ साथ वहाँ पर बारिश हो तो उस मौसम को हम STORM कहते हैं। STORM यानी कि तूफान कहते हैं। अब बात करते हैं लाइटनिंग की, कि लाइटनिंग की जो हमारे आसमान में वो बिजली चमकती है वो किस वजह से चमकती है। जो बिजली होती है वो एक बहुत ही हाई वोल्टेज की इलेक्ट्रिसिटी होती है, मतलब कि बहुत ही हाई वोल्टेज का करंट होता है क्लाउड्स के अंदर या फिर क्लाउड्स और अर्थ के बीच होता है, जिसके दौरान, क्योंकि जब आप आगे पढ़ोगे तो देखोगे कि किस तरह से जब नीचे से वाटर वाटर वेपर्स जब ऊपर क्लाउड्स की फॉर्मेशन करते हैं तो उस दौरान वहाँ पर नेगेटिव और पॉजिटिव चार्ज की फॉर्मेशन होती है। और जब ये नेगेटिव और पॉजिटिव चार्जेस आपस में कंबाइन होते हैं तो उस दौरान वहाँ पर क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है। और वो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होने की वजह से हमें ये लाइटनिंग देखने को मिलती है। तो मीन्स जो ये फ्लैश लाइट या फिर जो भी आपने आसमान में जो बिजली देखी है वो बिजली फॉर्मेशन इस तरह से ये पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज की फॉर्मेशन की वजह से होती है। अब बात करते हैं THUNDER की। मीन्स जो गर्जन सुनाई देती है वो हमें किस वजह से होती है।
आपने कभी देखा होगा कि जो बहुत ही तेज आवाज़ हमें जो लाइटनिंग के बाद सुनाई देती है उसे ही हम THUNDER कहते हैं। मीन्स जब बिजली कड़कने की जो आवाज़ होती है उसे ही हमें THUNDER कहते हैं। वैसे जो गर्जन सुनाई देती है किस वजह से सुनाई देती है? जब आसमान में बहुत ही तेज इलेक्ट्रिसिटी या फिर बहुत ही तेज करंट प्रोड्यूस होता है तो उस दौरान जो हमारे एटमॉस्फेयर के अंदर बहुत ही ज़्यादा हाई टेम्परेचर हो जाता है और जो एयर होती है वो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाती है और बहुत ज़्यादा गर्म होने की वजह से एक बहुत ही ज़्यादा स्पीडली मीन्स उसके अंदर उसका टेम्परेचर इंक्रीज हो जाता है और टेम्परेचर इंक्रीज होने की वजह से उसका जो एरिया है वो इंक्रीज हो जाता है, मीन्स वो एकदम से फैल जाती है, जिसकी वजह से हमें ये गर्जन सुनाई देती है। ये हो गया हमारा STORM, THUNDER और लाइटनिंग का जो। अब बात करते हैं THUNDERSTORM की। मीन्स THUNDERSTORM क्या होता है? आपने कई बार देखा होगा कि जब कोई तूफान आता है तो उसके साथ हमें लाइटनिंग और THUNDER भी देखने को मिलते हैं। मीन्स जब तूफान कैसे आता है? जब बहुत ही तेज हवा के साथ बारिश आती है तो मीन्स वहाँ पर तूफान आया और उस तूफान के दौरान जब कोई बिजली हमें आसमान में दिखाई देती है तो उस दौरान हमें अगर कोई बिजली दिखाई देती है उसे क्या कहते हैं हम? लाइटनिंग। और जैसे ही बिजली गिरती है तो उस दौरान क्या होता है, थोड़ी देर के बाद, थोड़ी देर के बाद वहाँ पर हमें बहुत ही तेज गर्जना भी सुनाई देती है। जो गर्जन होती है उसे क्या कहते हैं हम? THUNDER। मीन्स जब STORM के साथ THUNDER और लाइटनिंग भी हो तो उसे हम THUNDERSTORM कहते हैं। मीन्स जो वहाँ पर जब बारिश के साथ साथ बहुत ही ज़्यादा हमें तेज़ गर्जना और लाइटनिंग दिखाई देती है तो उस वेदर को हम THUNDERSTORM कहते हैं। THUNDERSTORM के दौरान बहुत ही तेज़ बारिश भी आती है और कई बार हेल्स भी आते हैं, यानी कि ओले भी गिरते हैं। तो अब बात करते हैं कि ये THUNDERSTORM किस जगह पे प्रोड्यूस होता है। जहाँ पर बहुत ही गर्म और ह्यूमिड टाइप वो क्लाइमेट होता है तो फिर वहाँ पर जो हमें THUNDERSTORM फ्रीक्वेंटली देखने को मिलते हैं। जहाँ पर हॉट और ह्यूमिड क्लाइमेट होता है या फिर जो ट्रॉपिकल एरियाज होते हैं वहाँ पर हमें इस तरह के THUNDERSTORMS देखने को मिलते हैं। जो THUNDERSTORM होता है इसे हम हिंदी में गर्जन वाला तूफान भी बोल देते हैं। अब बात करते हैं कि ये किस तरह से प्रोड्यूस होता है। जो ट्रॉपिकल एरियाज होते हैं मीन्स जहाँ पर टेम्परेचर बहुत ही हाई होता है, अगर टेम्परेचर हाई होगा तो मीन्स वहाँ पर जो एयर होगी वो ऊपर की तरफ उठना स्टार्ट हो जाएगी, यानी कि वो हीट होकर ऊपर की तरफ राइज होना स्टार्ट हो जाएगी। और वहाँ पर क्या बताया था आपको, हॉट और ह्यूमिड क्लाइमेट। हॉट होने की वजह से वहाँ की एयर ऊपर की तरफ उठना स्टार्ट हो जाएगी और ह्यूमिड होने की वजह से जो यहाँ पर वाटर वेपर्स होंगे तो फिर वो भी क्या होगा, वो जैसे ही हीट गेन करके वो ऊपर की तरफ जाएंगे due to convection of हीट यानी कि जो हीट ट्रांसफ़र होगा वो कन्वेक्शन के थ्रू होगा और वो जैसे ही ऊपर की तरफ उठना स्टार्ट होंगे तो फिर क्या होगा, ऊपर जो जो ऊपर जाते जाएंगे तो ऊपर क्या टेम्परेचर डिक्रीज होता है और जैसे ही टेम्परेचर डिक्रीज होगा तो ये क्या होंगे, कंडेंस हो जाएंगे। कंडेंस हो जाएंगे मीन्स ये जो वाटर ड्रॉपलेट्स की फॉर्म ले लेंगे या फिर छोटी छोटी पानी की बूंदें बन जाएगी, जिनकी वजह से ये क्लाउड्स की फॉर्मेशन करेंगे। और फिर क्लाउड्स की फॉर्मेशन करने के दौरान यहाँ पर क्या होगा कि बहुत ही डार्क क्लाउड्स बन जाएंगे और जैसे ही डार्क क्लाउड्स बन जाएंगे तो फिर आपने क्या देखा कि यहाँ पर साथ ही साथ जो एयर है वो भी राइज हो रही है और जब यहाँ पर एयर यहाँ से राइज हो रही है तो फिर इस दौरान क्या होगा, जो आसपास के एरिया से जो ठंडी हवा होती है वो इसकी जगह ले लेगी और फिर इस दौरान क्या होगा कि जब इस तरह से एक सर्कुलेशन सा बन जाएगा और फिर इस दौरान यहाँ पर जो ऊपर की तरफ जो क्लाउड्स है तो फिर यहाँ पर ये क्या करेंगे, जो जैसे ही लो प्रेशर एरिया क्रिएट होगा तो फिर यहाँ पर बारिश होनी स्टार्ट हो जाएगी और ये इधर से तेज हवाएं चलनी स्टार्ट हो जाएगी। तो फिर इस तरह हमें Thunderstorm देखने को मिलते हैं। ये तो होगी Thunderstorm की बात। अब बात करते हैं कि इसके अंदर लाइटनिंग किस तरह से होती है, यानी कि इसके अंदर जो बिजली चमकती है वो किस वजह से चमकती है। आपने देखा कि जब ये वाटर ड्रॉपलेट्स हैं या फिर जो भी वाटर वेपर्स है ऊपर जाके क्लाउड्स की फॉर्मेशन करती हैं, तो जो क्लाउड्स की फॉर्मेशन होती है इसके दौरान जो भी जो वाटर वेपर्स हैं ऊपर गए तो उस दौरान क्या होगा कि जो ये टॉप लेयर होती है, मीन्स जो ये क्लाउड्स का ऊपर का हिस्सा होता है, यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज की फॉर्मेशन हो जाती है। कैसे चार्ज की, यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज की फॉर्मेशन हो जाती है, मीन्स यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज बन जाता है और जो नीचे की तरफ होता है वहाँ पर नेगेटिव चार्ज देखने को मिलता है। और जो इलेक्ट्रिसिटी होती है, जब जहाँ पर पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज इकट्ठे हो जाते हैं तो फिर वहाँ पर हमें इलेक्ट्रिसिटी देखने को मिलती है। जब यहाँ पर चार्ज बहुत ज़्यादा हो जाता है तो फिर उस दौरान क्या होगा कि हमें यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी देखने को मिलेगी, मीन्स यहाँ पर हमें बहुत ही तेज़ बिजली की चमक दिखाई देगी। और जब ये बिजली आपस में पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज इतना ज़्यादा होगा तो फिर वहाँ पर हमें बिजली की चमक उतनी ही ज़्यादा देखने को मिलेगी। और ये बिजली की चमक बहुत ही ज़्यादा होने की वजह से क्या होता है, जैसे ये वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा बिजली की चमक होगी तो उस दौरान जो उसके आसपास की जो हवा होती है, मीन्स यहाँ पर जो भी हवा होगी तो फिर इसका क्या होगा, टेम्परेचर इंक्रीज हो जाएगा। और टेम्परेचर इंक्रीज होने के बाद ये क्या होगा, आपस में एकदम से फैल जाएगी। एकदम से कोई भी चीज़ फैलती है तो उस दौरान क्या होता है कि बहुत ही ज़्यादा आवाज़ होती है। जिस तरह आपने देखा होगा कि बलून है, बलून के अंदर से जो हवा होती है उससे आप एकदम से अगर कहीं भी बलून को कहीं से भी अगर हाई प्रेशर की वजह से अंदर से फट जाता है तो फिर उस दौरान क्या होता है कि आवाज़ प्रोड्यूस होती है। उसी तरह जो Thunderstorm होते हैं उसमें भी लाइटनिंग के दौरान बहुत ही तेज़ गर्जन सुनाई देती है। आपने देखा होगा कि कई बार बारिश के वक्त जब बिजली कड़कती है, जब बिजली चमकती है तो उसके कुछ देर बाद आपको गर्जन सुनाई देती है। तो वो गर्जन किस वजह से होती है, जो हवा होती है वो एकदम से फैलती है, तो फिर उसके फैलने की वजह से जो आवाज़ प्रोड्यूस होती है उसे हम thunder कहते हैं।
तो इस तरह आपने देखा कि ये Thunderstorm की फॉर्मेशन किस तरह से होती है और जो क्लाउड्स की फॉर्मेशन किस तरह से होती है, इसके अंदर जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है वो या फिर जो लाइटनिंग है वो किस तरह से होती है। अब अब इसके थोड़ी प्रिकॉशंस के बारे में पढ़ लेते हैं कि हमें कौन कौन सी प्रिकॉशंस करनी चाहिए, कि हमें कौन कौन सी प्रिकॉशंस लेनी चाहिए ताकि हम, हमें नुकसान न हो। तो अब बात करें कि जैसा कि आपको बताया था कि Thunderstorm के अंदर क्या होता है, मीन्स वहाँ पर हमें thunder भी देखने को मिलती है और storm भी देखने को मिलती है। Thunder किसकी वजह से होती है? लाइटनिंग की वजह से। मीन्स हमें अगर बाहर कहीं भी खुले में घूमेंगे तो उस दौरान क्या होगा कि अगर बिजली हमारे ऊपर गिर गई तो हमारी जान भी जा सकती है। और ये किसी भी <clears throat> जब भी हम कहीं बाहर पर हो तो हमें सबसे पहले तो कहीं भी खुले मैदान में नहीं रहना चाहिए। दूसरा, अगर कोई भी एक अकेला पेड़ है, मीन्स यहाँ पर मान लिया ये दूर दूर तक कोई पेड़ नहीं है और यहाँ पर कोई अकेला पेड़ है, तो इस दौरान हमें जो भी सबसे ऊंची बिल्डिंग या फिर कोई भी ट्री हो उसके आसपास बिल्कुल नहीं जाना चाहिए, क्योंकि जो जिसकी जो बिल्डिंग या फिर जो भी ट्री या फिर जो भी स्ट्रक्चर है उसकी हाइट जितनी ज़्यादा होगी तो उसके ऊपर बिजली गिरने के चांसेस उतने ही ज़्यादा होंगे। तो इसलिए हमें आसपास बिल्कुल भी ऐसे स्ट्रक्चर के पास नहीं जाना जो जिसकी हाइट बहुत ज़्यादा होगी या फिर ट्री हो। और जो भी मेटल शेड होते हैं, जिस तरह आपने देखा होगा कहीं पर टीन है या फिर कहीं पे कोई और कोई लोहे की शेड बना रखी है, तो जो इस तरह की शेड होती है हमें उनके पास बिल्कुल नहीं जाना चाहिए, क्योंकि जो मेटल होती है वो इलेक्ट्रिसिटी की कंडक्टर होती है और जैसे इलेक्ट्रिसिटी की कंडक्टर होती है तो जो इलेक्ट्रिसिटी को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगी और फिर उस दौरान जो जिस बिल्डिंग के ऊपर गिरेगी तो वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा मात्रा में इलेक्ट्रिसिटी होती है, तो फिर वो बिल्डिंग बिल्कुल तहस नहस हो जाएगी। तो इसलिए हमें इस तरह की जगह पर <clears throat> शरण बिल्कुल नहीं लेनी चाहिए या फिर शेल्टर नहीं लेना चाहिए, हमें इन तरह की जगह को अवॉइड करना चाहिए। और जब भी हम घर के घर के अंदर हो तो हमें उस दौरान जो विंडो होती है यानी कि खिड़की के पास बिल्कुल नहीं बैठना चाहिए, क्योंकि जो खिड़की है वहाँ पर क्या पता आसपास लाइटनिंग की वजह से हमारी जान भी चली जाए। और अगर हम कहीं पर भी कार या बस के अंदर है तो वो सबसे बेस्ट ऑप्शन है, क्योंकि जो उसके दौरान होता है जैसे इलेक्ट्रिसिटी अगर उसके ऊपर भी गिरती है तो उसका क्या होता है, उसका अर्थ कर दिया जाता है, मीन्स वो धरती के अंदर चली जाती है और हमें कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाती। इस तरह ये कुछ इनकी प्रिकॉशंस थी जो हमें Thunderstorm के दौरान लेनी चाहिए। अब बात करते हैं हम साइक्लोन की।
साइक्लोन किसे कहते हैं? साइक्लोन भी एक तरह का तूफान होता है, लेकिन तूफान के दौरान आपने क्या देखा कि जो हवा है बिल्कुल स्ट्रेट मूव करती है, मीन बिल्कुल सीधा मूव करती है। लेकिन जो साइक्लोन होता है उसमें एक राउंड शेप में, यानी कि एक रिवोल्यूशन की फॉर्म में या फिर सर्कल की फॉर्म में मूव करती है इस तरह, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर। तो कुछ इस तरह से मूव कर रही है, यानी कि राउंड राउंड मूव कर रही है। तो उसके दौरान क्या होता है कि जब बहुत ही तेज STORM आता है तो उस दौरान वो हवा स्ट्रेट मूव करती है। लेकिन आपने देखा होगा कि जो हमारी अर्थ है वो रोट अपने एक्सिस पे रोटेट करती है, तो फिर जब ये अपने साथ रोटेट करती है तो फिर इस दौरान क्या होता है कि इसकी डायरेक्शन चेंज होती रहती है। मीन्स ये एक सर्कुलर फॉर्म ले लेता है और फिर ये इस तरह से एक राउंड शेप में मूव करना स्टार्ट कर देता है। तो जब इस तरह की फॉर्मेशन होती है उसे हम साइक्लोन कहते हैं, और साइक्लोन को हिंदी में हम चक्रवात या फिर बवंडर कह सकते हैं। तो ये जो साइक्लोन होता है ये कहाँ पर बनता है? जहाँ पर भी सी वाटर होगा, यानी कि जो समुद्र होंगे या फिर जो ओशियंस महासागर होंगे, वहाँ पर आपको ये साइक्लोन देखने को मिलेंगे। क्योंकि ये सिर्फ जो सी वाटर होता है वहीं पर बनते हैं। वहाँ पर क्या होता है कि जो जैसे ही यहाँ पर यहाँ का टेम्परेचर इंक्रीज हो जाएगा तो फिर यहाँ पर लो प्रेशर एरिया क्रिएट हो जाएगा। लो प्रेशर एरिया क्रिएट होने की वजह से यहाँ से वाटर वेपर्स क्या होंगे, इवापोरेट होना स्टार्ट हो जाएंगे और ऊपर जाकर कंडेंस होकर क्लाउड्स की फॉर्मेशन ले लेंगे। और जो यहाँ पर जो ही ये लो प्रेशर एरिया क्रिएट होगा तो फिर इस दौरान क्या होगा, यहाँ पर तेज़ बारिश होगी और जो इधर से हवा क्या है वो इसकी जगह ले लेगी। तो फिर इस तरह से ये सर्कुलर रोटेशन में घूमना स्टार्ट कर देगा। और जब अगर इसकी एरिया की बात करें तो ये इसका <clears throat> इसका जो लेंथ है वो कितने किलोमीटर से कितने किलोमीटर तक हो सकती है। ये जो इसकी लेंथ है लगभग डेढ़ सौ किलोमीटर, एक सौ पचास किलोमीटर या फिर डेढ़ सौ किलोमीटर तक हो सकती है, यानी कि 150 किलोमीटर तक दूर तक ये एक साइक्लोन फैला हो सकता है। और जो इसका जो सेंटर होता है ये बिल्कुल शांत होता है, जैसा कि आप इधर देख पा रहे हैं ये क्या है, इसका एक सेंटर है। मीन्स यहाँ पर आपको कोई भी हलचल दिखाई नहीं देगी, यहाँ पर बिल्कुल शांत माहौल होता है। और जो सेंटर होता है इसे हम आई कहते हैं। मीन्स जो साइक्लोन का सेंटर होता है उसे हम साइक्लोन की आई कहते हैं, मीन्स इसकी आँख कहते हैं।